नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका studyinhind के यूट्यूब चैनल में। तो चलिए once again I am live, मैं फिर से लाइव आ गया हूं आप लोग के लिए। शाम के 5 बजे, रात को 10 बजे निश्चित तौर पे आपको लाइव मिलता है इस पर्टिकुलर चैनल से। तो जीव विज्ञान के 110 क्वेश्चन जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसका लाइव लेके आ गया हूँ। और सभी क्वेश्चन के बीच में आपको 3 सेकंड की टाइमिंग दी जाएगी, तो आपको कमेंट बॉक्स में उतने ही देर में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि उसका आंसर क्या होगा। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर हम बात करें NTPC या फिर Group D एग्जामिनेशन की, NTPC का 40 नंबर का जी का सेक्शन है, जहाँ से आप मान के चलो कि 10 से 12 नंबर आपका साइंस श्योर शॉट आएगा। और सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो पूछा जाएगा कम से कम 7-8 के क्वेश्चन के राउंड में, वो आपका जीव विज्ञान से पूछा जाएगा। इसीलिए देखिए जीव विज्ञान को हम लोग ज़्यादा कवर कर रहे हैं क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन आपको यहाँ से देखने के लिए मिलते हैं। तो आप लोग भी एकदम रेडी रहिए, कमर कस लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, टेस्ट देने के लिए एकदम तैयार रहिए और वीडियो को लास्ट तक देखें। आप, आप बहुत सारे लोग आते ही लाइक कर दिए हैं, चलिए बहुत अच्छा है। यहाँ पे देखिए लाइक करने से होगा बहुत सारे लोग कंटिन्यू जुड़ते रहेंगे इससे। चलिए स्टार्ट करते हैं, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। नमस्कार सुनील, अभिषेक, आशुतोष, अजीत जी, चंदन मिश्रा, हाँ विक्रम जी, सभी लोगों को। चलिए देखिए अब मैं सबके बस आंसर देखूंगा और क्वेश्चन कंप्लीट कराता रहूंगा, क्योंकि तेजी से चलेंगे तभी हम लोग 110 क्वेश्चन को कवर करेंगे और मैं क्वेश्चंस के डिटेल भी आपको साथ साथ बताता रहूंगा, तो सभी क्वेश्चंस के डिटेल भी आपको मिलते रहेंगे। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन के साथ। क्वेश्चन देखिए हमारा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपके सामने है, पेनिसिलिन किससे निकलता है? बताइए पेनिसिलिन किससे निकलता है? सभी लोग जुड़ते जाएंगे, वीडियो को शेयर करते रहेंगे। लव you biology, hello, हाँ सही है। पेनिसिलिन क्या राइट आंसर होगा इसका? ऑप्शन नंबर जो होगा बिल्कुल सही आंसर देखिए ऑप्शन नंबर तीसरा, फफूंदी से निकलता है आपका, ठीक है, फंगस से निकलता है, ठीक है। अच्छा दो तीन चीज़ देखिए मैंने आपसे कहा क्या है डिटेल्स, सभी क्वेश्चंस के आपको क्या मिलेंगे डिटेल्स, तो वो भी मैं बताना चलूँगा। अब आपको देखिए यहाँ पे पेनिसिलिन के खोजकर्ता का नाम बताना है, सब लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे, बताएगा कोई क्या है? जी हाँ सही आंसर है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। यहाँ पे देखिए अलेक्जेंडर फ्लेमिंग जो है कि वही ये जो कि इसके खोजकर्ता है। कब किया था ये अगर आपसे पूछेगा तो 1929 में, ठीक है, 1929, 1928 में देखिए इन्होंने खोजा था। यहाँ पे फफूंदी से निकलता है, दो चीज़ें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। ये क्वेश्चन देखिए, ये बताइए क्वेश्चन आपका क्या है, which is the effect of antigen in an ill person. एक रोगी में प्रतिजैविक का क्या प्रभाव होगा आपको बताना है, बताइए कमेंट बॉक्स में। 3 सेकंड की टाइमिंग में दे रहा हूँ सभी क्वेश्चंस के लिए। बिल्कुल सही दोस्तों, यहाँ पे हमारा जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर दूसरा वाला, वह प्रतिरक्षी के उत्पादन को बढ़ाता है। क्या करता है वो? प्रतिरक्षी के उत्पादन को बढ़ाता है, यहाँ पे याद रखेंगे ना। हाँ चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। यहाँ पे it increase the production of antibiotic. तीसरा क्वेश्चन देखिए हमारे स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा। तीसरा क्वेश्चन, रक्त के स्कंदन में कौन सहायता करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बहुत बार हमारे एग्जाम में पूछा हुआ है। चलिए देखते हैं कौन बताता है इसका राइट आंसर। हाँ, which among the following help to circulate the blood. चलिए बताइए यहाँ पे, बिल्कुल सही आंसर है दोस्तों। हाँ बहुत सही आंसर कर रहे हैं आप लोग, आंसर कीजिए सभी का। यहाँ पे लिम्फोसाइट्स यहाँ पे राइट आंसर होगा, ठीक है।
शरीर के रक्त स्कंदन को, अब आपसे पूछेगा रक्त स्कंदन को बढ़ाता है, देखिए ये क्या है, लसिका कोशिका, इसको बोलते हैं लिम्फोसाइट बोलते हैं, मतलब लसिका कोशिका, ये रक्त के संचरण में सहायता करती है, ठीक है, ये चीज़ आप याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, ये है क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजैविक है, which among the following is a large spectrum antibiotic, आपको नाम बताना है। चार ऑप्शन आपके पास है, पैरासीटामॉल, पेनिसिलिन, एम्पिसिलिन। क्या होगा दोस्तों आंसर? हाँ, सभी लोग आंसर करेंगे, सभी लोग आंसर करेंगे। तो जी हाँ, ऑप्शन नंबर जो है कि तीसरा वाला, यहाँ पे देखिए एम्पीसिलिन, शरीर में कृत्रिम रूप से प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न करने के लिए बहुत सारे एंटीबायोटिक की खोज की जा चुकी है। इसमें देखिए बहुत सारे का मैं आपको नाम बताऊं, एंड देखिए एम्पॉक्सिलिन है, एम्पीसिलिन है, टेट्रासाइक्लिन है, टेरामाइसिन है, लेकिन जो कि विस्तृत स्पेक्ट्रम प्रतिजैविक के लिए एम्पीसिलिन का हम इस्तेमाल करते हैं यहाँ पे, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, पांचवा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है। निम्नलिखित में से किस में अंगोरा ऊन निकलती है? अंगोरा वूल जो है कि यहाँ पे एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम, कहाँ से निकाला जाता है अंगोरा ऊन, नाम बताना है आपको। खरगोश, भेड़, लोमड़ी या फिर बकरी। हाँ देखिए बहुत सही, यहाँ पे बहुत सही आंसर दिया आप सभी लोगों ने। वीडियो, वीडियो को दोस्तों लाइक करते चलिएगा, रैबिट लाइक कर दीजिएगा वीडियो पे, और जो लोग भी नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएंगे हमारे साथ, क्योंकि लगातार आपको तभी नोटिफिकेशन मिलेगा, डेली क्लासेस मिल रही हैं आपको। हाँ, rabbit is the right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। हाँ next question, which among the following disease affect women easily than of man. महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा निम्नलिखित में से कौन सी बीमारी होने की प्रवृत्ति अधिक होती है, आपको बताना है। देखिए हार्ट अटैक है, जठर रोग है, गठिया है यहाँ पे, या फिर आप हाँ संधि रोग है, कौन सा होता है यहाँ पे महिलाओं की अपेक्षा देखा जाए तो? हाँ देखिए सही है आपका, बहुत से आंसर आप सभी लोग कर रहे हैं यहाँ पे। चौथा वाला answer very good, very good, very right. हाँ आंसर जो हमारा चौथा वाला होगा। देखिए महिलाओं में पुरुषों की अपेक्षा गठिया नामक बीमारी होने की प्रवृत्ति अधिक होती है, क्योंकि महिलाओं में अधिकांश जोड़ों के दस्त जो, जो कि दर्द होते हैं, ये उनके अस्थियों में सिट्रिक अम्ल जो होता है यहाँ पे याद रखेंगे, सिट्रिक अम्ल जमा हो जाता है। कौन सा अम्ल जमा हो जाता है? सिट्रिक अम्ल, इसी वजह से यहाँ पे उनको प्रॉब्लम होती है। सातवां क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। सातवां क्वेश्चन जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यहाँ पे, पीयूष ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? पीयूष ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्लैंड इज लोकेटेड कहाँ पे होती है दोस्तों? पीयूष ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि, और इसी को हम कहते हैं मास्टर ग्रंथि, ठीक है, और इसी को ही हम कहते हैं हाइपोथैलेमस ग्रंथि। देखिए तीन नामों से हम जानते हैं इसको, ठीक है, तीनों नाम याद रखेंगे, हाइपोथैलेमस, मास्टर ग्रंथि एंड पीयूष ग्रंथि। तो बिल्कुल सही आंसर है इसका। देखिए ये होता है मस्तिष्क में, इसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। देखिए सभी क्वेश्चंस के डिटेल भी मैं दे रहा हूँ। तो पीयूष ग्रंथि, इसको मास्टर ग्रंथि या फिर हाइपोथैलेमस ग्रंथि कहते हैं, दो चीज़ आपके दिमाग में रखना है। और मस्तिष्क का ये वह भाग है जो कि तंत्रिका तंत्र, अंतःस्रावी तंत्र और जो शरीर के ताप, भूख, प्यास का लंगा लगना, जो हमारे लैंगिक आचरण है, सबको नियंत्रित करने का कार्य करता है। कौन? यहाँ पे देखिए पीयूष ग्रंथि, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यदि एक ट्री है, ठीक, यदि एक पेड़ है जिसके तने का अनुप्रस्थ परिच्छेद करके 50 घेरे दिखाई देते हैं तो इसकी आयु कितनी होगी? अगर उसमें 50 टोटल रिंग्स दिखाई दे रहे हैं तो उसकी आयु बताना है आपको कितनी आयु होगी। हाँ बताइए, बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं आप लोग, बहुत सही आंसर है दीपिका, विक्रम, हाँ सभी लोग का, सोनू जी, सोनू शाह जी, सही है। यहाँ पे हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर देखिए चौथा वाला 50 वर्ष, मतलब जितने टोटल उसमें घेरे होंगे वही सारे सारे। देखिए बायो, बायोलॉजी सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बायोलॉजी, सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आपका बायोलॉजी से पूछता है। अगर आप सभी को इसका पीडीएफ चाहिए, अगर पीडीएफ चाहिए तो सिंपली आप नीचे से जाके डाउनलोड, आ, आ, जो कि ज्वाइन कर लीजिए। मैंने एक, एक, अ, च-, चैनल का देखिए बना दिया है, मैंने आपको बताया था मैं टेलीग्राम पे बना दूंगा, वहाँ से आप सभी के पीडीएफ डाउनलोड करेंगे जो भी सेशन आएगा यहाँ पे, ठीक है। या फिर आप सिंपली क्रैक कर सर्च कीजिए at the rate crack C R A C K crack N T P C 2019, एक साथ सर्च कीजिए टेलीग्राम पे और इसको ज्वाइन कर लीजिए, यहाँ से आपको पीडीएफ मिलते रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, देखिए लिंक मैंने नीचे दिया है, वहाँ से भी जा सकते हैं। प्याज निम्नलिखित में से किसका विकसित रूप है? हाँ आपको बताना है प्याज जो कि निम्नलिखित में से किसका विकसित रूप है, रूप है उसका बताइए यहाँ पे। हाँ देखिए मैं बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर बताऊंगा। यहाँ पे जो राइट आंसर होगा सही है आपका option number stem, stem S T E M है यहाँ पे, स्टीम नहीं है यहाँ पे, स्टेम होगा यहाँ पे। देखिए बहुत सारे क्वेश्चंस यहाँ से भी बनते हैं, जैसे भूमिगत जो रूपांतरण होता है, अंडरग्राउंड नोटिफिकेशन जिसमें होता है, उसमें कंद में देखिए होता है आपका आलू, ठीक है, ये होता है प्याज, लहसुन, ये सारी चीज़ें हैं, बंडा। और जो यहाँ पे देखिए, हाँ सही है, सही है, सभी लोग के आंसर सही है, बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, ये बताइए दसवां क्वेश्चन देखिए, रेडियोलॉजिस्ट आंतों को सीधा एक्स किरणें फोटोग्राफ सामान्यतः क्यों लेते हैं? आंतों पर जो कि सीधा एक्स फोटोग्राफ को सामान्यतः क्यों नहीं लेते हैं? Why radiologist do not take direct X x-ray photograph on intestine? वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम होती है, क्या होता है आपको बताना है यहाँ पे। इसका क्या होगा राइट आंसर? बिल्कुल सही आंसर है दोस्तों, यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर तीसरा वाला। देखिए एक्स किरणें बिना कोई अच्छा प्रतिबिंब बनाए आंतों के आर पार निकल जाती है। किरणें क्या होती हैं? आर पार निकल जाती हैं, ठीक है। अब एक्स किरणों से आ गया ना एक्स रेज, अब आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि एक्स रेज की खोज किसने की थी, एक्स रेज के खोजकर्ता का नाम क्या है, किसने किया था? हाँ बताइए, बताइए सभी लोग एक्स रेज। जी हाँ सही आंसर है आप लोग का रॉन, जी हाँ रॉन्टजन ने देखिए खोज खोज किया था किसका, एक्स किरणों का। ये भी हमसे क्वेश्चन पूछेगा, याद रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्यारहवां क्वेश्चन नंबर ग्यारह, मानव शरीर में देखिए, हाँ मानव शरीर में डिहाइड्रेशन निम्नलिखित पदार्थों की कमी से होती है। Dehydration in human body is cause due to the loss of, किसकी वजह से होता है, कौन सी चीज़ का लॉस होता है कि होता है, आपको बताना है। विटामिन, लवण, हार्मोन्स या फिर जल, किसकी वजह से होता है, तो बताइए फटाक से। जी हाँ सही आंसर है आपका देखिए चौथा वाला जल। हाँ जल आपका सही है। शरीर में देखिए अत्यधिक मात्रा में जब आपके बॉडी से जल निकल जाता है तो उसको क्या बोलते हैं हम लोग, डिहाइड्रेशन बोलते हैं, ठीक है।
मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। सभी लोग सभी लोग सभी लोग आंसर कर रहे हैं यहाँ पे, सभी लोग आंसर कर रहे हैं। कमेंट बॉक्स में सभी लोग आंसर करते रहिए, करते रहिए। आंसर भी बहुत ज़रूरी है, सभी क्वेश्चंस के आंसर बहुत ज़रूरी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, बारहवां क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बारहवां आपका देखिए क्या है यहाँ पे, परख नली शिशु के संबंध में एक तथ्य क्या है आपको बताना है। Test tube baby, test tube baby जो होता है उसके संबंध में यहाँ पे कौन सा कथन सही है बताइए, बताइए सभी लोग कमेंट बॉक्स में। परख नली शिशु क्या होता है यहाँ पे, हाँ बताइए, बहुत सही आंसर दिया आप लोगों ने, जी हाँ सही आंसर है, बिल्कुल सही। तीसरा वाला आंसर होगा यहाँ पे, embryo is place in uterus after two two month, जो कि भ्रूण को दो महीने के बाद गर्भाशय में स्थानांतरित करते हैं यहाँ पे, जो टेस्ट ट्यूब बेबी से रिलेटेड क्वेश्चन आता है यहाँ पे। सही है सभी लोग के आंसर यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। <clears throat> ये बताइए, अच्छा ये आप लोगों ने बता दिया, अभी क्वेश्चन आप लोगों ने बताया इसका कि किसी भी वृक्ष की आयु निर्धारण करने के लिए हम क्या करते हैं, तो उसका जो ग्रोथ रिंग होता है, बिला जो विकास वाला होता है, उसी को काउंट करके हम लोग बता सकते हैं। चलिए चौदहवां प्रश्न, हाँ तेरहवां का आंसर ये होगा। चौदहवां प्रश्न, टोटल देखिए हम लोग 110 क्वेश्चन को देख रहे हैं, तो आप टेस्ट को लास्ट तक आप आंसर करेंगे, लास्ट तक लगाएंगे, आपका पूरा कवर करा रहा हूँ मैं, ए टू जेड चीज़ें कवर हो रही हैं डेली बेसिस पे। चलिए सही है। यहाँ पे साइलेंट वैली में दुर्लभ और प्राय नष्ट प्राय पशु कौन है, उसका नाम बताना है आपको। कौन सा पशु है बहुत दुर्लभ और नष्ट प्राय लगभग नष्ट होने वाला है। जी हाँ, यहाँ पे जो हमारा सही है आंसर तीसरा वाला होगा, शेर की पूंछ जैसा मैक्यायु जो होता है यहाँ पे, ठीक है, शेर की पूंछ जैसा मिक्यायु इज द राइट आंसर, सही है आपका ये आंसर, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रहवां क्वेश्चन देखते हैं हमारा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है, जंतुओं में वह एंजाइम प्रणाली नहीं होती जिसके आधार पर वे डैश से ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं। उनके हाँ अंदर वो कौन सी प्रणाली नहीं होती आपको बताना है जिससे वो ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं, किस चीज़ से ऊर्जा प्राप्त कर सकते हैं बताइए। हाँ बताइए, बहुत सही आंसर है यहाँ पे ऑप्शन नंबर पहला वाला, फैट। फैट वाला प्रणाली नहीं होता जिससे कि वो ऊर्जा प्राप्त कर सके। सही है यहाँ पे कृतिका जी, प्रदीप, हाँ कृष्णा, एफ, हाँ सभी सभी लोग के आंसर सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, ये क्वेश्चन बताइए, a clone is a colony of, clone की कॉलोनी किसको, मतलब किस चीज़ की होती है क्लोन की कॉलोनी दोस्तों बताइए। क्लोन जो कि एक जैविक रचना है जो कि मात्र माता अथवा पिता के पर देखिए गैर लैंगिक विधि द्वारा उत्पादित होती है। सही है आपका राइट आंसर यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर तीसरा, एक समान आनुवंशिक संगठन वाली कोशिकाएं हैं। अब क्लोन की कॉलोनी यहाँ पे तीसरा वाला आंसर बेस्ट क्वेश्चन है, बेस्ट आंसर होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर ये बताइए, देखिए एस्बेस्टोस द्वारा फैला रोग होता है, आपको बताना है। हाँ, the disease cause by asbestos, question number सत्रह, आंसर बताइए सभी लोग बताइए कमेंट बॉक्स में, आप लोग आंसर करते रहिए और वीडियो को लाइक करते चलिए, वीडियो को लाइक और शेयर करते चलिए। जो लोग दोस्त अभी तक लाइक नहीं किए लाइक कीजिए, और जो लोग भी नए होंगे फटाक से चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाएंगे। डेली टेस्ट आपको पाँच से पाँच बजे और दस बजे मिलता है यहाँ पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। हाँ सही आंसर इसका क्या होगा, वात स्फीति, ठीक है, वात स्फीति is the right answer. Next question देखिए यहाँ पे अठारहवां क्वेश्चन हम लोग देख रहे हैं। ये क्वेश्चन क्या है यहाँ पे, आंख में देखिए वर्ण दर्शन कलर विजन निम्नलिखित में से किसकी मौजूदगी की वजह से, मतलब किसकी मौजूदगी से प्रभावित होता है। कलर विजन जो होता है, जो इफेक्ट होता है वो किसकी वजह से होता है, मैं बताऊंगा सभी क्वेश्चंस के मैं डिटेल भी बताऊंगा यहाँ पे। हाँ बताइए, कलर विजन सही है आपका राइट आंसर यहाँ पे जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर चौथा वाला शंकु। देखिए कुछ व्यक्तियों की आंखों में सभी रंगों को देखने की क्षमता नहीं होती है, इसको बोलते हैं कलर विजन, ठीक है। हाँ, तो ये जो हमारा रेटिना है उसके शंकाकार हो जाने के कारण उसके दोषों पर निर्भर करता है, तो ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां देखिए यहाँ पे, चाय पत्तियों के संसाधन में निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया आवश्यक नहीं है, आपको बताना है। जो चाय पत्तियों का संसाधन होता है उसमें कौन सी क्रिया आवश्यक नहीं है, बताइए फटाक से। कौन सा नहीं होगा, कौन सा यहाँ पे नहीं होगा दोस्तों? हाँ बिल्कुल सही आंसर है इसका, देखिए ऑप्शन नंबर चौथा वाला मलानन। मलानन जो कि प्रोसेसिंग जो संसाधन होता है यहाँ पे चाय पत्तियों का संसाधन, मलालन आवश्यक नहीं, बाकी शुष्कन, बेलन और किण्वन आवश्यक है, बट मलानन हमारा आवश्यक नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे बीसवां क्वेश्चन हमारा क्या है यहाँ पे, सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषणी क्रियाकलाप कहाँ पे होते हैं? जो सर्वाधिक प्रकाश संश्लेषण की क्रियाकलाप है वो किस पोजीशन पे होते हैं आपको बताना है। हाँ सही है आपका, सही है ब्लू और हाँ सही कहा आपने राजा जी, यहाँ पे जो चेंजेस होते हैं यहाँ पे, तो इसका आंसर क्या होगा? बहुत सही आंसर है आपका, देखिए पहला वाला ब्लू एंड प्रकाश के नीले एवं लाल क्षेत्र में, ठीक है, प्रकाश के नीले और लाल क्षेत्र में, ये इसका सही आंसर हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, अगला क्वेश्चन हमारा देखिए एड्स वायरस क्या होता है, आपको बताना है यहाँ पे एड्स वायरस क्या होता है, ये बताना है आपको क्या होता है। एक सूची आरएनए होता है, दोहरी सूची आरएनए होता है, एक सूची डीएनए होता है, फिर दोहरी सूची डीएनए होता है। तो क्या होता है यहाँ पे एड्स वायरस? बिल्कुल सही दोस्तों, यहाँ पे जो राइट आंसर होगा होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर पहला वाला, देखिए एक सूची आरएनए, एक सूची आरएनए होता है यहाँ पे एड्स एक्वायर्ड इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस इसका फुल फॉर्म होता है, सही है। नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं क्वेश्चन नंबर बाईसवां यहाँ पे देखिए शराब पीकर वाहन चलाने के लिए श्वसन परीक्षण के लिए यातायात पुलिस किस चीज़ का इस्तेमाल करती है, आपको बताना है। श्वसन परीक्षण में यातायात पुलिस किसका इस्तेमाल करती है, इसका इस्तेमाल करती है, बताइए आप लोग क्या होगा आंसर इसका। हाँ बहुत सही आंसर दिया आप लोगों ने, जी हाँ सही आंसर है ऑप्शन नंबर पहला वाला पोटेशियम डाइक्रोमेट सल्फ्यूरिक अम्ल, ठीक है, पोटेशियम डाइक्रोमेट और सल्फ्यूरिक अम्ल का इस्तेमाल करती है। फॉर्मूला कभी भी पूछेगा तो याद रखेंगे K two C R two O seven, ठीक है, K two C R two O seven. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं यहाँ पे, एंग्लो नूबियन किसका नस्ल है? देखिए ये सभी के सभी जीव विज्ञान के क्वेश्चन प्रीवियसली पूछे गए हैं एग्जाम में। तो एंग्लो नूबियन जो कि किसका, हाँ आपको बताना है कि ये किसका नस्ल है, एंग्लो नूबियन। हाँ दोस्तों बिल्कुल सही आंसर है, ये एक बकरी गोट जो है उसका जो कि नस्ल है जो कि ब्रिटेन की है। कहाँ की है यहाँ पे आपको बताना है, यहाँ पे ब्रिटेन की है, ठीक है, नस्ल कहाँ की है, ब्रिटेन की है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर हमारा, किस मिट-, किस किस किस्म की मिट्टी में जिप्सम का प्रयोग, हाँ आपको बताना है उससे उगने के लिए उपयुक्त बनाता है, किसमें अगर हम प्रयुक्त करें, तो जिप्सम का प्रयोग करें। जी हाँ, सही आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर पहला वाला। देखिए अल्काइन, क्षारीय, क्षारीय किस्म की मिट्टी में जिप्सम, जिसको बोलते हैं कैल्शियम सल्फेट। फॉर्मूला पता है आप लोग को, C A S O four two H two O, ठीक है, C A S O four two H two O. जी हाँ, एकदम सही आंसर है इसका। क्वेश्चन नंबर 25 देखते हैं। देखिए 25 क्वेश्चन को हम लोग देख लिए, अभी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, तकरीबन 75 से ज़्यादा क्वेश्चन आपके पास अभी भी बचे हैं। तो निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से कौन सा एक स्त्रीलिंग हार्मोन है, इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा। स्त्रीलिंग कौन है, पुरुष वाला कौन है। हाँ बताइए क्या होगा आंसर इसका, आंसर बताइए, 3 सेकंड का टाइम है आपका। सही है आपका, देखिए एस्ट्रोजन, एस्ट्रोजन होता है यहाँ पे। देखिए एस्ट्रोजन जो हार्मोन होता है यहाँ पे, स्त्रीलिंग कौन सा इसमें से स्त्रीलिंग हार्मोन है यहाँ पे आपको बताना है यहाँ पे। तो एस्ट्रोजन होता है देखिए महिलाओं के लिए में होता है, और जो एंड्रोजन होता है ये पुरुषों में होता है, ठीक है, दोनों चीज़ें याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, कठोर शारीरिक श्रम करने वाले श्रमिकों की हथेलियों तलवों की त्वचा मोटी हो जाने का रीजन क्या होता है, इसका रीजन आपको बताना है, क्या रीजन होता है यहाँ पे। हाँ क्या होता है रीजन यहाँ पे, बिल्कुल सही होता है। देखिए यहाँ पे इनमें से सभी, उनकी जो बाह्य त्वचा मोटी होती है, मोटा चर्म होता है, मोटा जो कि औतत्वक ऊतक होता है, इस वजह से वो मोटी हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, क्वेश्चन देखिए सत्ताईसवां हमारा ये है, typhoid fever is caused by, जो आंत्र ज्वर होता है वो किस वजह से होता है, किस रीजन से होता है आंत्र ज्वर? आंत्र ज्वर बताइए, क्वेश्चन नंबर सत्ताईसवां का आंसर बताइए, आंत्र ज्वर टाइफाइड। जी हाँ सही आंसर है आपका यहाँ पे देखिए ऑप्शन नंबर दूसरा वाला, दूसरा वाला आंसर आपका सही होगा, जीवाणु, जीवाणु की वजह से होता है, वायरस की वजह से होता है। उसका नाम बता सकता है कोई? मैं नाम लिख दे रहा हूँ, आप लोग देख लीजिएगा। देखिए साल्मोनेला, इसका देखिए कौन सा है, साल्मोनेला टाइफी। दोस्तों अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सब लोग पहले लाइक कर लो, वीडियो को लाइक कर दो, जिससे और सारे दोस्त भी, हाँ और सारे दोस्त भी जुड़ते जाएं हमारे साथ। और जो लोग भी नए होंगे सब्सक्राइब तुरंत कर लेंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे, जिससे कि आपको लगातार वीडियोज़ मिलते रहेंगे, सभी वीडियो को देख पाओगे, रेगुलर टेस्ट दे पाओगे। निम्नलिखित में से कौन सा रुधिर वर्ग विश्वव्यापी आदत है यहाँ पे कहा जाता है, मतलब विश्वव्यापी आदत, यूनिवर्सल रिसिपिएंट, सबसे लेने वाला कौन है भैया, सबसे लेने वाला नाम बताइए उसका क्या होगा यहाँ पे। हाँ बिल्कुल सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर देखिए तीसरा वाला यहाँ पे ए बी। देखिए A B is the right answer, A B जो है वो सबसे लेने वाला है, ठीक है। ओ जो है सर्वदाता होता है, सबको देने वाला होता है, ठीक है, सही है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा ये है, देखिए शलाकाकार जीवाणु रॉड शेप बैक्टीरिया को कहा जाता है, क्या कहते हैं? Rod shape bacteria is called, क्या बोलते हैं रॉड शेप बैक्टीरिया को? क्वेश्चन नंबर उनतीसवां है। जी हाँ बताइए फटाफट कमेंट बॉक्स में आप लोग। बिल्कुल सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला, देखिए बैसिलस बोलते हैं उसको, ठीक है, क्या बोलते हैं यहाँ पे, बैसिलस, ये संघ पेरीफेरा का होता है यहाँ पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो हमारा ये है, what is the sponge, sponge क्या होता है?
बताइए कमेंट बॉक्स में क्या होगा आंसर यहाँ पे। स्पंज, जी हाँ बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पे, एक पशु है। स्पंज हमारा क्या है? एक एनिमल है। स्पंज हमारा क्या है? एक एनिमल है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। ये क्वेश्चन बताइए यहाँ पे, देखिए ऐसे युगल जिनका रुधिर वर्ग क्रमशः ए और बी है, उनके बच्चे निम्नलिखित में से कौन से रुधिर वर्ग पाया जाए, पाया जाएगा? कौन सा रुधिर वर्ग होगा उनके बच्चे में? बिल्कुल सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीसरा वाला, third answer is the right answer. मतलब आपका उसमें देखिए ओ ए बी सभी तीनों आपको वहाँ पे पाए जाएंगे। क्वेश्चन नंबर देखिए थर्टी टू, बत्तीसवां क्वेश्चन देखिए, सभी लोग क्वेश्चन को लगाइए, लास्ट तक टेस्ट को दीजिए। निम्नलिखित में से कौन सा रोग वायरस से उत्पन्न होता है? वायरस से उत्पन्न होने वाला रोग कौन सा है बताइए सभी लोग। वायरस से उत्पन्न होने वाला रोग कौन सा है? बिल्कुल सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर जो कि पहला वाला, देखिए पोलियोमाइलेटाइस, ये वायरस से होने वाला एक रोग है यहाँ पे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं हम लोग। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं। <clears throat> रोगजनक जीवाणु निस्सारित करते हैं। रोगजनक जो जीवाणु हैं वो क्या निस्सारित करते हैं आपको बताना है, कमेंट बॉक्स में बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा। सही है आपका एंटीजन, ठीक है, antigen is the right answer. हाँ ये सही है आपका, antigen is the right answer. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। हाँ ये बताइए, ये क्वेश्चन बताइए क्या होगा। पार्किंसन रोग के इलाज को विकसित करने के लिए महत्वपूर्ण योगदान देने के लिए निम्नोक्त में से किसे नोबेल पुरस्कार प्रदान किया गया, उनका नाम बताना है आपको, ठीक है। बताइए कौन है यहाँ पे। Who among the following was awarded Nobel prize for the path breaking contribution to development treatment against Parkinson. तो <clears throat> सही होगा इसका आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर देखिए, हाँ आर्विद कार्लसन को दिया गया यहाँ पे, आर्विद कार्लसन सही है, आर्विद कार्लसन। देखिए इसका पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं, पीडीएफ के लिए जस्ट नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से पीडीएफ आप डाउनलोड कर लीजिएगा। सिंपली टेलीग्राम पे मैं इसका पीडीएफ शेयर कर रहा हूँ, वहाँ से मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, <clears throat> हैजा के जो जीवाणुओं हाँ की खोज किसने की थी? हैजा के जो जीवाणु थे उसकी खोज किसने की थी आपको बताना है, बताइए फटाफट फटाफट बताइए। जी हाँ बिल्कुल सही आंसर आपका option number first Robert Koch. Robert Koch, हाँ हैजा के बीमारियों की खोज किसने की थी? रॉबर्ट कोच, ठीक है। और ये किस भी, किस, किसकी वजह से होता है यहाँ पे, ये जो होते हैं जीवाणु, इसका नाम आपको पता होना चाहिए। तो ये होता है देखिए विब्रियो कॉलेरा। क्या होता है? विब्रियो, याद रखेंगे विब्रियो कॉलेरा, ये आप याद रखेंगे, ठीक है। इसी यही जीवाणु की वजह से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है, मधुमेह के रोगियों द्वारा प्रयोग में लाए जाने वाले स्वीटेस्ट कित, में कितनी ऊर्जा होती है? मधुमेह के रोगियों में प्रयोग में लाए जाने वाले स्वीटेक्स में कितनी ऊर्जा होती है बताइए।
क्या होगा आंसर इसका? जी हाँ, एकदम सही है आपका यहाँ पे ऑप्शन नंबर फोर वाला होगा, शून्य कैलोरी, जीरो कैलोरी। जी हाँ, जीरो कैलोरी होती है, एकदम सही है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, सेक्स हार्मोन्स का पता किसने लगाया था सबसे पहले, इसका बताइए। सबसे पहले सेक्स हार्मोन्स का पता किसने लगाया था, उनका नाम क्या है, नाम क्या है उनका बताइए। हाँ देखिए सही है आपका यहाँ पे आंसर आपका, देखिए यूजिन, हाँ यूजीन स्नैक, यूजीन स्नैक ने ही सर्वप्रथम सेक्स हार्मोन्स का पता लगाया था, तो ऑप्शन दूसरा वाला यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है। देखिए किस मूल इकाइयों से मानव के अतिरिक्त भाग तैयार किए जाते हैं, वो कौन सी इकाई होती है आपको बताना है, जो अतिरिक्त भाग तैयार होता है। हाँ तो सही आंसर क्या है आपका, ऑप्शन नंबर दूसरा वाला, स्टेम सेल्स, जो कि स्टेम सेल होते हैं, स्टेम कोशिकाएं होती हैं, उन्हीं की वजह से। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये बताइए क्वेश्चन नंबर उनतालीसवां, सोनू शाह, संदीप जी, विकास, पिंकी, हाँ सही है आपका, दीपक मौर्य सही है, द अंकुश कुमार, ठीक है, सभी के आंसर यहाँ पे सही आ रहे हैं। यहाँ पे राइट आंसर है आपका ऑप्शन नंबर तीसरा वाला। देखिए श्लेष्मा पर पेप्सिन का प्रभाव होता है, जी हाँ, गुप्ता एक्सप्रेस, हाँ विकलेश पांडे जी, सही है इसका आंसर। सभी लोग के आंसर देखिए तकरीबन तकरीबन सही आंसर आ रहा है सारे के सारे। तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी देखते हैं, चालीसवां क्वेश्चन, मनुष्य की जीभ के किस क्षेत्र तक कड़वाहट संवेदना सीमित रहती है? कौन सा ऐसे एरिया है जहाँ पे कड़वाहट और संवेदना सीमित रहती है, आपको बताना है। क्या होगा आंसर इसका? बिल्कुल सही आंसर है यहाँ पे देखिए, हाँ आंसर एकदम सही है आपका, जो कि पिछला भाग जो होता है यहाँ पे, जी हाँ पिछला भाग तक ही वो सीमित रहता है। ठीक है, ये याद रखेंगे। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, निम्नोक्त रुधिर कोशिकाओं में कौन सा रक्त स्कंदन कोएगुलेशन अनिवार्य होता है? सभी लोग देखिए जुड़ जाएंगे, लगातार जुड़े रहेंगे। जो लोग भी नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को लाइक भी आप करते रहेंगे, वीडियो को लाइक भी करते रहेंगे, सभी लोग वीडियो को लाइक करते रहेंगे। वीडियो को लाइक कीजिए, लगातार इसी टाइप के वीडियो आपको मिलते रहेंगे। थोड़ा सा सपोर्ट करिए, आपकी भी सपोर्ट की ज़रूरत है यहाँ पे। हाँ तो सही आंसर आपका कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर देखिए पहला वाला, जो कि प्लेटलेट्स, पट्टिकाणु, जी हाँ सही आंसर हो जाएगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे ये है, प्रथम वियुक्त प्रतिजैविक एंटीबायोटिक कौन सा था? कौन सा था ये एंटीबायोटिक, आपको बताना है। राइट आंसर क्या होगा इसका? बिल्कुल सही दोस्तों, सही है आपका जो सबसे पहला था वो पेनिसिलिन था। ठीक है, कृत्रिम रूप से जो प्रतिरोधक क्षमता उत्पन्न करने के लिए आजकल बहुत सारे एंटीबायोटिक आ चुके हैं, तो पेनिसिलिन जिसका खोज किसने किया था, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था। ठीक है, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये है, विषाणु वायरस क्या होता है?
वायरस क्या होता है आपको बताना है, किस चीज़ का होता है, क्या होता है, सही है। उसकी रचना कैसी होती है, तो विषाणु वायरस की रचना होती है प्रोटीन और लिपिड से होती है, ठीक है। First answer is the right answer, हाँ first answer is the right answer, इसी से होती है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं और ये क्वेश्चन बताइए, क्वेश्चन नंबर 44 देखिए यहाँ पे, अवटु थायराइड ग्रंथि में कम, आ, जो कि कम करने के लिए क्या कारण हो सकता है यहाँ पे? आयोडीन की कमी, लोहे की कमी, कैल्शियम की कमी, विटामिन सी की कमी, तो बताइए क्या आंसर होगा इसका। बिल्कुल सही आंसर है दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन नंबर फर्स्ट वाला आयोडीन की कमी। थायराइड ग्रंथि देखिए अंतःस्राव का हार्मोन थायरॉक्सिन तथा ट्रोडोथायरोमिन है, ठीक है, ये जो होता है, और इन दोनों में की हार्मोन जो होती है आयोडीन की मात्रा अधिक होती है इन दोनों में, ठीक है। तो आयोडीन की कमी से और टू ग्रंथि मतलब थायराइड थायराइड ग्रंथि कम काम करने लगता है। चलिए फर्स्ट आंसर सही था, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 45 हमारा क्या है यहाँ पे, निम्न में से कौन सी केवल स्त्रियों में पाई जाती है, आपको बताना है कौन सी केवल स्त्रियों में पाई जाती है। कौन सा आंसर होगा यहाँ पे, कौन सी स्त्रियों में पाई जाती है? बिल्कुल सही आंसर है आपका ऑप्शन नंबर देखिए तीसरा वाला अंडाशय, ओवरी, जो कि केवल स्त्रियों में पाई जाती है। Ovary is the right answer, ovary हाँ, जो कि केवल स्त्रियों में पाई जाती है, सही है, सही है इसका आंसर ओवरी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, ये क्वेश्चन बताइए इसका क्या होगा आंसर। क्वेश्चन नंबर 46 यहाँ पे, निम्नलिखित में से कौन सा काम गुर्दा नहीं करता है? Which one of the following is not functioning function of kidney, किसका काम गुर्दे का नहीं होता है बताइए, आंसर क्या होगा इसका? बिल्कुल सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर जो होगा, देखिए ऑप्शन नंबर तीसरा वाला होगा, प्रोडक्शन ऑफ एंटीबॉडीज, ठीक है, प्रोडक्शन ऑफ एंटी, हाँ एंटीबॉडीज, प्रतिरक्षी तत्वों का उत्पादन यहाँ पे सही आंसर होगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, पौधों में जल का परिवहन किसके माध्यम से होता है? पौधों में जल का परिवहन किसके माध्यम से होता है, बताइए क्या होगा आंसर इसका। पौधों में जल का परिवहन किसके माध्यम से होता है? हाँ सही है आपका यहाँ पे जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर 4, सही है आपका ऑप्शन नंबर 4 सही हो जाएगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे।